आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और घंटी को दबाना ना भूले अगर आपने अध्याए एक, दो, तीन नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन मैं नीचे दे रखा है, धन्यवाद, मेरे पिता नदी धूनता है समुद्र तटकी एक संकरी पट्टी के ठीक आगे जंगल शुरू हुआ घना, काला, नम, दरावना जंगल, मेरे पिता को शायद ही पता था कि कहा जाना है, इसलिए वह सोचने के लिए एक वहुजाडी के नीचे रेंगते रहे और आठ की नुखा गए उसने फैसला किया कि सबसे पहले नदी को खोजना है, क्योंकि अजगर नदी के किनारे कही बंधा हुआ था फिर उसने सोचा अगर नदी समुद्र में बहती है तो मुझे इसे आसानी से खोजने में सक्षम होना चाहिए अगर मैं बस समुद्र तट पर काफी दूर चलूँ इसलिए मेरे पिता सूरज उपने तक चले और वे ओशन रॉक से काफी दूर थे उनके पास रहना खतरनाक था क्योंकि दिन की समय उन पर पहरा लग सकता था उसे लंबी घास का एक छुरमुट मिला और वह बैठ गया फिर उसने अपने रबर के जूते उतारे और तीन और कीनू खा लिये वह बारा खा सकता था लेकिन उसने इस द्वीप पर कोई कीनू नहीं देखा था और वह खाने के लिए कुछ खाने का जोखिम नहीं उठा सकता था मेरे पिता उस दिन पूरे दिन सोते रहे और दोपहर में देर से उठे जब उन्होंने एक अजीब सी आवाद सुनी मेरे पिता ने देखा कि एक छोटा सा पंजा अपनी जोली पर खुद को रगर रहा है वह बिलकुल शान्द पढ़ा रहा और चूहा क्योंकि वह एक चूहा था जल्दी से अपने आप में बुदबुदाते हुए चला गया मुझे अच्छी गंधा रही है मेरा मतलब है मुझे किसी को बताना चाहिए मेरे पिता ने कुछ मिनट इंतजार किया और फिर समूत्र तट पर उतरना शुरू कर दिया क्योंकि अब लगभग अंधेरा हो चुका था और उन्हें डर था कि चूहा वास्तव में किसी को बता देगा वो पूरी रात चला और दो डरावनी चीजे हुई पहले उससे बस छीखना था तो उसने किया और पास के किसी व्यक्ती ने कहा क्या वह तुम हो बंदर मेरे पिता ने कहा हा तब आवाज ने कहा तुम्हारी पीट पर कुछ होना चाहिए बंदर और मेरे पिता ने कहा हां क्योंकि उसने किया था उसकी पीट पर उसका थेला था तुम्हारी पीट पर क्या है बंदर आवाज से पूछा मेरे पिता को नहीं पता था कि क्या कहना है क्योंकि एक बंदर की पीट पर क्या होगा और अगर उसके पास कुछ होता तो वह किसी को इसके बारे में कैसे बताता तब ही एक और आवाज आई मुझे यकीन है कि आप अपनी बीमार दादी को डॉक्टर के पास ले जा रहे हैं मेरे पिता ने हाँ कहा और जल्दी चले गए सैयोग से उसे बाद में पता चला कि वह कच्छों के एक जोडे से बात कर रहा था दूसरी बात जो हुई वह यह थी कि वह लगभग दो जंगली सुरों के बीच से गुजर रहा था जो धीमी फुस्फुसाहट में बात कर रहे थे जब उसने पहली बार काली आकरतियों को देखा तो उसे लगा कि वे शिला खंड है ठीक उसी समय उसने उन में से एक को यह कहते हुए सुना हाल के आकरमन के तीन संकेत हैं सबसे पहले ताजे कीनू के छिलके ओशन रॉक्स के पास वाहू जाड़ी के नीचे पाए गए दूसरा, एक चुहे ने ओशन रॉक्स से कुछ दूरी पर एक असाधारन चतान की सूचना दी जो आगे की जाच में बस नहीं था हाला कि उसी स्थान पर अधिक ताजे कीनू के छिलके पाए गए जो आकरमन का तीसरा संकेत है चून की कीनू हमारे द्वीप पर नहीं उपते हैं किसी ने उन्हें समुद्र की चतानों के पार से लाया होगा अन्य द्वीप जो माउस द्वारा रिपोर्ट की गई असाधारन चतान की उपस्थिती और या गायब होने के साथ कुछ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। एक लंबी चुपी के बाद दूसरे सुव ने कहा, तुम्हें पता है, मुझे लगता है कि हमें सब को बहुत कम्हीरता से ले रहे हैं। वे चुलकी शायद यहाँ पर अपने आप तैरते हैं और आप जानते हैं कि चुहे कितने अविश्वसनिय होते हैं। इसके अलावा, अगर आक्रमन हुआ होता, मैं ऐसे देख लेता। शायद तुम ठीक कह रहे हो, पहले सुव ने कहा, क्या हम रिटायर हो जाएं। जिससे वे दोनों वापस जंगल में भटक गए। खैर, इसने मेरे पिता को एक सबक सिखाया, और उसके बाद उन्होंने अपने सभी कीनू के छिलके बचा लिये। वोल सारी रात चला और भोर होते होते नदी के पास आ गया। फिर उसकी मुसीबते सच्छमुच शुरू हुई। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस प्रकार चौथा अध्याय समाप्त हुआ अगले अध्याय के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और घंटी को दबाना ना भूले जिससे अगला वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन मिल धन्यवाद